एक बहुत ही अच्छी forex trading strategy, वो भी पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे इंट्राडे पर्पस के लिए, जिसको आप गोल्ड में भी लगा सकते हो, क्रूड ऑयल में भी लगा सकते हो, पेयर्स में भी लगा सकते हो, डाउ जोन्स में ही लगेगा अमेरिकन मार्केट में, उसके लिए अलग वीडियो बनाऊंगा, बट इन सारी चीजों में लगा सकते हो जो ट्वेंटी फोर आवर्स ओपन है, और सारे के सारे इसके साथ नोट्स, पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड करूंगा। बहुत मजेदार वीडियो होने वाला है। एक ही रिक्वेस्ट है, जल्दबाजी में स्क्रॉल करके देखोगे तो मजा नहीं आएगा, क्योंकि बहुत मन से वीडियो बनाता हूं मैं। प्लीज वीडियो को पॉज कर दो, लाइक कर दो और बाद में देखना जब टाइम मिले, और जरूर बताना कमेंट करके कैसा लगा। ठीक, चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो कैसे शुरू करते हैं आज का वीडियो। बहुत ही जबरदस्त forex trading strategy है। डेफिनेटली ये एक ऐसी स्ट्रेटजी नहीं जो हर दिन आपको सिग्नल्स देगी, बट जब भी सिग्नल्स देगी ये आपको बहुत ही अच्छे सिग्नल्स देगी, यानी कि इसका विन रेट काफी अच्छा है, इसका विन साइज काफी अच्छा है, बट डिपेंड करता है कि आप कितने अच्छे से वीडियो को समझ पाते हो। तो मेक श्योर टाइम है आपके पास तब इस वीडियो को देख रहे हैं। चलो शुरू करते हैं। तो मैं आपको लेके चलता हूं, और मैं सबसे बढ़िया आपको इस वीडियो के एंड में मैं पूरे अटैचमेंट दूंगा, पूरे पीडीएफ दूंगा, रूल के पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हो, प्रिंट आउट निकाल सकते हो, दीवार पे चिपका सकते हो, सारे एग्जाम्पल दूंगा, गोल्ड में, कुछ पेयर्स में पूरा होमवर्क दूंगा। जैसे मैं मेरे स्टूडेंट्स को देता हूं ना, हर क्लास के बाद मेरे स्टूडेंट्स को हर चीज का नोट्स देता हूं, आपको भी मैं ऐसे नोट्स प्रोवाइड करूंगा। चलो स्टार्ट करते हैं। तो आज जो स्ट्रेटजी हम यूज करने वाले है इंट्राडे forex trading strategy, इसमें हमको यूज करने हैं कुछ की कंपोनेंट्स। तो पहले ये समझ लेते हैं क्या क्या यूज करना है। सबसे पहले हम यूज करेंगे पांच मिनट का टाइम फ्रेम। सबसे पहले हम सेटिंग पे जाएंगे। सेटिंग पे जाने के बाद आप ये सिंबल टॉप पे होता है, इवेंट लास्ट में होता है। लास्ट में आपको सेशन ब्रेक नाम की चीज को ओपन करना पड़ेगा। सेशन ब्रेक ओपन करने से क्या होता है, ये एक एक दिन का बताता है कि ये एक दिन खत्म हो गया, एक दिन खत्म हो गया। तो ये रहा सेशन ब्रेक, ठीक है। तो इस तरीके से अपन को इस चीज को यूज करना है। तो अब अपन को ट्रेड कैसे करना है, अपन को क्या मालूम चल गया कि ये पूरा का पूरा एक दिन है, ये पूरा का पूरा एक दिन है। अब अपन को ट्रेडिंग का जो टाइमिंग है, इसमें अपन को ट्रेडिंग का टाइमिंग बारह बजे, India टाइम बारह बजे से लेकर के रात के नौ बजे तक ही अपन इसमें ट्रेड लेंगे। तो बारह से नौ, ऐसा नहीं कि रात भर जगना पड़ेगा। तो अब इसमें हम क्या-क्या यूज करने वाले हैं, हम इसमें कोई खास इंडिकेटर यूज नहीं करने वाले हैं। हम इसमें यूज करने वाले सिर्फ एक इंडिकेटर, जिसको बोलते हैं पॉइंट ऑफ कंट्रोल, पीओसी। पीओसी क्या होता है गाइस, मैं आपको समझाता हूं। देखो, जैसे कि ये मान लेते हैं मैं ये वाले दिन ट्रेड लेना चाहता हूं, ये वाले दिन अगर मैं ट्रेड लेना चाहता हूं फॉर एग्जाम्पल, तो मैं क्या करूंगा, मेरे को दो दिन का डेटा, एक ये दिन ये दिन, दो दिन का पीओसी निकालना। पीओसी कई लोगों को लगता है कि एक ऐसा इंडिकेटर है यहाँ पे जो कि पेड वर्जन में मिलता है, बट नहीं, मेरा माउस देखो कहाँ लेके जा रहा हूं। अगर आप यहाँ पे आओगे, कहाँ पे, जहां पे लॉन्ग पोजीशन शॉर्ट पोजीशन का मिलता है, नीचे आपको फिक्स रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल नाम का इंडिकेटर मिलेगा, इसके अंदर पीओसी मिल जाएगा, पॉइंट ऑफ कंट्रोल। इस पे क्लिक करोगे और जहां मैं माउस लेके जा रहा हूं, ये दिन की शुरुआत से लेकर के ये दिन की एंड, यानी दो दिन का आपको डेटा पकड़ना है। अगर तीसरे दिन ट्रेडिंग करनी है, यानी आज ट्रेडिंग करनी है तो कल और परसों का डेटा अपन को यूज करना है। एक क्लिक करोगे ऐसे करके तो अपन को एक रेड कलर की लाइन मिलेगी, दिख रहा है आपको यहाँ पे रेड कलर की लाइन मिलेगी, ये दिख रही रेड लाइन, इस पे क्लिक करोगे तो आपको दिखेगा कि ये जो है ना, यही पीओसी है, रेड कलर की लाइन, पॉइंट ऑफ कंट्रोल। तो इस रेड कलर की लाइन को एकदम लाइन नहीं मानेंगे अपन, इस रेड कलर की लाइन को हम मानेंगे एक जोन। फॉर एग्जाम्पल एक जोन मानेंगे, ये दिन तो बना नहीं है, अपन को मालूम तो है नहीं, अपन इसको रिप्ले मोड पर डाल देते हैं। जैसे कि हमने ट्राई ट्रेड करने जा रहे हैं, अब हमें तो मालूम नहीं है कि इसके आगे, तो इसको आप, आप थोड़ा सा जितना मोटा इसका ये एरिया बना है ना, जहां से शुरू ये मोटा, इस एरिया को आप ऐसे ले लेंगे और ये बनेगा आपका सबसे पहला मैग्नेट। मैग्नेट मतलब, मैग्नेट मतलब वो चीजें जिन पे हम रिएक्शंस पकड़ने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं इसको थोड़ा सा कर देता हूं, कलर थोड़ा सा इसका स्ट्रॉन्ग कर देता हूं, और इसको मैं, हम्म, ठीक है, black colour is okay, blue भी कर सकते हैं, ब्लैक भी कर सकते हैं, हमारी मर्जी, हमने इसको कर दिया। तो हमको मिला हमारा पहला मैग्नेट। अब आज के दिन ट्रेड करने के लिए दूसरा मैग्नेट मुझे यूज करना है, previous day low. Previous day low यानी कि ये दिख रहा है आपको, ये एरिया, ये एरिया है मेरा प्रीवियस डे लो। अगर विक और बॉडी बहुत छोटी तो दोनों को पकड़ सकते हैं। इस तरीके से एक जोन में ये बनाऊंगा और मैं बनाऊंगा यहाँ पे एक एरिया जिसका नाम है प्रीवियस डे हाई। ये रहा हमारा प्रीवियस डे हाई, विक और बॉडी दोनों पकड़ लो। तो ये मैंने बना लिए तीन मैग्नेट, समझ गए आप, तीन मैग्नेट क्या हो गए, ये तीन मैग्नेट बन गए मेरे। अब ये तीन एरिया को छू-, ये ब्लैक लाइन हटा देता हूं। अब ये सिर्फ इन तीन चीजों को यूज करके मेरे को मेरी ट्रेडिंग करनी, कोई इंडिकेटर नहीं। क्या किया मैंने, अच्छा मैं आपको समझा देता हूं फिर से। This is point of control. ये रेड लाइन क्या है, ये रेड लाइन बता रही है कि इस एरिया में सबसे ज्यादा बाइंग और सेलिंग हुई है, यानी कि ये जो रेंज है 1.36920 यूएसडी सीएडी में, इस जगह पे सबसे ज्यादा बाइंग और सेलिंग हुई है और सबसे ज्यादा वॉल्यूम यहां पे बना है। ठीक है, ये फिक्स रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल, देखो इसका नाम पढ़ो, फिक्स रेंज वॉल्यूम प्रोफाइल। तो ये वॉल्यूम यूज करके बता रहा है कि हाईएस्ट वॉल्यूम किस प्राइस पे हुआ। सिर्फ वॉल्यूम अकेला नहीं बता रहा है, सिर्फ प्राइस नहीं, मिक्स, मिक्स इंडिकेटर है, ये बता रहा है हाईएस्ट हैंड्स एक्सचेंज्ड इस लेवल पे। तो ये लेवल दिख रहा है हम लोगों को, ये सबसे बढ़िया लेवल भाई। तो इस लेवल पे अपन ने बना लिया। अब देखो, अब ट्रेडिंग कैसे करनी है, हमको जाना है और इन्हीं लेवल के आसपास के रिएक्शन पे ट्रेड करना है। अगर हमको कुछ अच्छा, बट ऑब्वियस सी बात है 12 बजे के बाद, तो यानी कि 11-12 बजे तक मैं यहाँ पे कोई भी ट्रेडिंग नहीं करूंगा। मैं यहाँ पे 11:45 डाल दूंगा, 11:45 के एक्टिव हो जाऊंगा और ट्रेड करना चालू करूंगा, उसके बाद ही करूंगा। तो अपन को कुछ नहीं करना है, मार्केट वैसे भी साई रेंज में ही जाता है ऐसे टाइम पे, जब तक कि 12 नहीं बजेगा हम कुछ देखो कितने उसी लेवल पे रिस्पेक्ट ले रहा है वो, देख रहा है आपको। ओके, अब हो गया, अब भाई बच गया, अब बच गया 12, कभी भी हमारी एंट्री बन सकती है। अपन को डायरेक्ट ब्रेकआउट्स पे कभी एंट्री नहीं करनी है। इसमें तीन तरीके की एंट्री लेनी है अपन लोगों को, ठीक है। एक ट्रैप एंट्री लेनी है, रिवर्सल एंट्री लेनी है और ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट एंट्री लेनी है। यानी कि ये ब्रेकआउट है, ये मैं नहीं लूंगा। अगर ये मान लो इस पे ट्रैप बना के ऊपर क्लोजिंग देगा, ओके दे दिया, मैं यहाँ पे अपनी लॉन्ग पोजीशन बनाऊंगा और मैं डोंट वरी, ये बस पढ़ाना चालू किया है मैंने। इस तरीके से मेरा स्टॉप लॉस जाएगा, ऑब्वियस ही बात है, जो मेरा रिसेंट लो है उसके थोड़ा नीचे में, ठीक है, यानी कि मेरा स्टॉप लॉस जाएगा यहाँ पे कितने का, ओनली 18-20 पिप्स का स्टॉप लॉस जा रहा है, कोई बड़ी बात नहीं, 20 पिप अपन दे सकते हैं। और टारगेट हम कोशिश करेंगे, रिस्क रिवॉर्ड मैच नहीं होगा, 0.75 है, इसलिए ये टारगेट हम कोशिश करेंगे पकड़ने का, which is one is to two point eight six. तो अगर अब अपन देखेंगे तो इस तरीके से, इस तरीके से अगर अपन देखेंगे तो हमको दिख रहा है कि हमारा ट्रेड चालू होता है, वहीं से रिजेक्शन ले रहा है। यहाँ पे अपन चाहे तो एक पोजीशन और बढ़ा सकते थे यहाँ कहीं पे, और ये हमारे यहाँ पे टारगेट हिट होता है। तो this is how I have used my POC and previous day low and previous day high, ठीक है। तो आई होप मैंने आपको एक लाइव एग्जांपल समझाया। अब मैं आपको जाता हूं सीधे नोट्स पे लेकर के और आपको मदद करता हूं। और गाइस एक बहुत इंपॉर्टेंट बात आज बोलना चाहता हूं कि कभी भी ये सब ट्रेड करेंगे तो ब्रोकर कैसा है India में forex, क्योंकि इस तरीके से लीगल स्टेटस नहीं मिला है, तो बहुत ही कम कंपनीज है जो आपका काम करके दे सकती हो। एक्सनेस उनमें से एक है, और एक्सनेस कंपनी बहुत बड़ी कंपनी, 15 साल पुरानी कंपनी है, जिसमें मैं एक बहुत ही अच्छी पोजीशन रखता हूं। बट क्या पोजीशन रखता हूं क्या नहीं है, मतलब मैं आपको कुछ दिनों के बाद ओपन करूंगा, इन्फॉर्म करूंगा। बट अगर आप अपना अकाउंट ओपन करते हो एक्सनेस में, तो exness@boomingbulls.com नाम की ईमेल आईडी मैं आपको देता हूं एज अ मेरे सब्सक्राइबर, मेरे सब्सक्राइबर मेरे थ्रू अकाउंट खोली है। कोई प्रॉब्लम कभी होती है, कई लोगों के बहुत सारे पैसे फंस जाते हैं, कभी पैसे आते, बड़ा डिपॉजिट करने में लोग डरते हैं क्योंकि विड्रॉ नहीं मिलता। अगर आप एक डाल दोगे 1 करोड़ तो मिलेगा क्या विड्रॉ आपको? नहीं मिलता भाई नॉर्मल कंपनीज में, यहां मिलेगा। ये मैं आपको करके दूंगा। अगर मेरे थ्रू अकाउंट खोला है तो सारी सर्विसेज मैं आपको दूंगा। exness@boomingbulls.com पे जो दिक्कत होगी आप ईमेल कर सकते हो। सबसे बड़ा बेनिफिट, सस्ता मत देखो, सस्ता वगैरह मत देखो, नहीं तो आपके पैसे डूब जाएंगे। तो अब मैं आपको दिखाता हूं, सबसे पहले दिखाता हूं कि हमारे तीन तरीके के हम ट्रेड पकड़ने वाले हैं। ट्रैप, हम दूसरा पकड़ने वाले हैं रीटेस्ट, हम तीसरा पकड़ने वाले हैं रिवर्सल। ये तीन ट्रेड हम लेने वाले हैं, सबके एग्जांपल मैं आपको दिखाने वाला हूं। और देखो, अगर मैं आपको ये सारी चीजें बता रहा हूं, मैं इतने अच्छे से आपको एजुकेशन प्रोवाइड कर रहा हूं और साथ में ऐसे नोट्स भी प्रोवाइड कर रहा हूं, तो इट्स वेरी गुड कि you open account through my link. इससे क्या होता है, मुझे कमीशन मिलता है। सिंपल है, जो ब्रोकरेज आप किसी ना किसी को देते हो तो थोड़ा सा, जैसे आप अगर ट्रेड लिया, आपका दो डॉलर का ब्रोकरेज लगा, तो उस दो डॉलर में से मेरे को एक डॉलर मिल जाता है, एक डॉलर भी नहीं मिलता, point eight, point seven dollar मुझे 36% मिल जाता है। Yes, that is my motivation to make videos for you and I will be open with you, I will be honest with you. मैंने आपके मुंह पे बताया। तो अगर आप वो मेरे लिए करोगे तो मैं आपके लिए करूंगा, सारी प्रॉब्लम सॉल्व, और बिना जज के आप अपना बड़ा डिपॉजिट कर सकते हो और ट्रेड कर सकते हो। I take care of your funds and everything. अगर कुछ होता भी है India में तो एक्सनेस ऐसी कंपनी India में कैश में पैसा देकर के आपको जाएगी, बट ऐसा होगा नहीं क्योंकि सौ भाई बहुत कंट्रीज में काम करती है, वो अपना ये नाम खराब नहीं करेंगे कभी। तो चलो वापस आते हैं स्ट्रेटेजी पे, काम की बात पे आते हैं। रूल्स क्या है, हम 5 मिनट टाइम फ्रेम यूज करेंगे और मैं ऐसी चीज आपके लिए लगातार बनाते भी रहूंगा, बहुत डोंट वरी। हम previous day high, previous day low और पीओसी को मैग्नेट माने। मैग्नेट मतलब क्या होता है? मैग्नेट मतलब मेरा पॉइंट ऑफ कंसर्न कि मैं इसी के आसपास ट्रेड लेता हूं। तीन टाइप की कैटेगरी बनेगी। रिवर्सल, अब क्या रिवर्सल मतलब क्या, मार्केट सपोर्ट पे आया, ऐसे टच किया भाग गया, उसको रिवर्सल बोलेंगे? नहीं, उसको रिवर्सल नहीं बोलेंगे। रिवर्सल का मतलब होता है, रिवर्सल का मतलब होता है कि जब भी मार्केट आगे सपोर्ट लेगा और एक बार उठेगा तो लॉस ही होगा, कई बार गिरता है क्योंकि गिरने भी ऐसे वेव नंबर वन टू थ्री है, तो आया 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 डबल बॉटम बना के उठा, वहां पे अपन इसको बाय करेंगे, ठीक है, या हेड एंड शोल्डर बनेगा। ट्रैप में क्या होगा, हमको चाहिए क्विक ट्रैप, ऐसा नहीं कि मार्केट ने लेवल तोड़ा और बहुत दिन बाद वो ऊपर आ रहा है, तोड़ा लेवल फोर्टी फिफ्टी मिनट्स के अंदर अंदर घुसा, जैसा ये वाला एग्जांपल दिखाता, तुरंत घुस गया था वो अंदर, तो अपन वहां पे एंट्री लेंगे। चार से पांच कैंडल क्विक क्विक ट्रैप बोलते बहुत अच्छा होता है। डबल कैंडल कंफर्मेशन, एक ग्रीन जब भी बनेगा ट्रेड नहीं लेंगे। सबसे बड़ा स्टॉप लॉस आपका रोकने का तरीका, एक ग्रीन बनेगा कुछ नहीं करेंगे, हमको चाहिए दो ग्रीन कैंडल। कभी भी ब्रेकआउट दो ग्रीन कैंडल पे उठाओ, आपको ज्यादा सक्सेस मिलेगी। और बहुत बड़ी कैंडल बनेगी तो हम एक एंड कैंडल पे भी ले लेंगे। ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट में क्या, simple pure breakout and retest setup लेना अपन को, small fake out and retest भी, भी अपन ले, ले सकते हैं। अब पीओसी तो मैंने बता दिया दो दिन का लेना, अगर इस दिन ट्रेड करें तो दो दिन का पीओसी पकड़ना है, इस दिन से इस दिन पे क्लिक करना है, ठीक है। अब ये हो गया रूल्स, ये भी आपको प्रोवाइड करूंगा, फटाफट एग्जांपल्स दिखा रहा हूं आपको मैं। ये रहे ट्रैप के एग्जांपल्स, और डेफिनेटली जो पीडीएफ है ये जो आपको मैं दूंगा आप डाउनलोड कर सकते हो, इस पर डाउनलोड करके प्रिंट आउट भी निकाल लो मेरी तरह। देखो मैं भी ऐसे करके ना पूरे इवन मेरे लाइव ट्रेड्स वगैरह के भी रिव्यू निकाले ना, ऐसे करके मैं प्रिंट आउट निकालता हूँ पूरा। प्रिंट आउट निकाल करके एक एक चीज को पेन से समझता हूँ, बहुत अच्छा डीप अंडरस्टैंडिंग आता है। हो सके तो यहाँ भी डेवलप करो, प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो प्रोफेशनल चीजें भी करनी पड़ेंगी। तो एनीवे स्टार्ट करते हैं। ये गोल्ड का चार्ट है, देखो मार्केट में ये मेरा previous day high, previous day low, ये पीओसी, मार्केट गया डायरेक्ट ब्रेकआउट। डायरेक्ट ब्रेकआउट हमेशा लोगों को लॉस देता है, नहीं अंदर घुसा ट्रैप इतनी बढ़िया, अंदर घुसा फर्स्ट कैंडल सेकंड कैंडल, जैसे बीच वाली डोजी थी, शॉर्ट किया, मेरा मस्त टारगेट बनता है। अगेन मार्केट आया, बिग रेड कैंडल्स तोड़ा, कभी मत डायरेक्ट ब्रेकआउट ट्रेड करो, अंदर घुसा, बढ़िया ट्रैप मारा, अंदर घुसा, मस्त टारगेट दिया। ये रहा पीओसी, ये रहा पीडीएच या पीडीएल कुछ होगा। ये मार्केट आया, देखो सपोर्ट लिया, हमें बाय नहीं करना भाई, डबल बॉटम बना के दूसरी कैंडल बनाया, हमने बाय कर दिया। गोल्ड का चार्ट था पांच मिनट का, गजब काम कर रहा है। अगर अपन देखें कि यूएसडी जेपीवाई, ये रहा पीओसी, पीओसी पे आया, ब्रेक मार दिया पीओसी, नीचे क्लोजिंग दिया, बट नीचे क्लोजिंग दिया, अंदर घुसा, इस वाली दूसरी तीसरी कैंडल पे मैंने एंट्री बनाई, मेरा मस्त टारगेट हिट होता है पीओसी के पास में। अगेन आया, पीओसी को तोड़ दिया और पीओसी को तोड़ के अंदर घुसता है, ट्रैप एक्टिवेट हुआ, एंटर किया, यहां भी टारगेट मिलता है मेरे को, वन इस टू टू मेरा यहाँ पे हिट होता है। अगेन प्रीवियस डे लो को तोड़ा, वापस एंटर किया, मैंने बाय किया, मेरा पीओसी तक का टारगेट भी हिट हो सकता था, बट मैंने यहाँ पे जानबूझ के प्रोफेशनलिज्म के कारण वन इस टू टू मार्क किया है। आप अपने हिसाब से एग्जिट देख सकते हो, वन इस टू थ्री भी देख सकते हो, कोई लॉजिकल भी बना सकते हो, वन इस टू टू भी देख सकते हो। वन इस टू टू तो एकदम परफेक्ट बैठता है, क्योंकि ये रहा एयूडी यूएसडी, मार्केट आया, प्रीवियस डे हाई है, ये प्रीवियस डे लो है, पीओसी है, आया, ब्रेक किया, अंदर की तरफ घुसा, मस्त मार्केट ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया।
ठीक है। और मैं हर बार की तरह ना I will be honest with you, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज भी बताऊंगा आपको कि इसमें कमी क्या है। कि मैंने अब ये कोर्स में पढ़ाता था, मैं बिल्कुल ही हमारा मेन स्ट्रेटजी था, बट मेन स्ट्रेटजी मैंने बहुत अच्छी बना दी अपने कोर्स के लिए, तो मैं बट ये भी अच्छी है, काम करती है, बट इसका एक डिसएडवांटेज क्या मैं जरूर बताऊंगा आपको, I will be honest with you, but ये बहुत अच्छा है, मतलब फॉर श्योर ये सिर्फ ये अप्लाई करोगे तो बैठे रहोगे खाली कुछ दिनों, कुछ दिन एंट्री नहीं मिलेगी, लेकिन काम करता है। तो आपको अपना प्राइस एक्शन भी लगाना है, सिर्फ इसके दम पे नहीं चलेगा। जो इसके पहले डाला ना स्ट्रेटजी, उसको इसको मिक्स कर लो थोड़ा ज्यादा, ईएमए वाला, ईएमए वाला उसको और इसको मिक्स कर लोगे तो ज्यादा एंट्री मिलेगी, तो बढ़िया आपके लिए। रिटेस्ट के एग्जांपल दिखाता हूं। मार्केट आया, नीचे था, ब्रेकआउट किया, सपोर्ट लिया, ऊपर जा रहा है, भाई देखो मस्त टारगेट हिट होता है यहां पर, ठीक है। अगेन आपको एक रिवर्सल का एग्जांपल दिख रहा है, मार्केट आया, सपोर्ट लिया, डबल बॉटम बनाया, यहां भी एंट्री की जा सकती थी, ये भी एक ट्रेड मिलता है अपन को और मस्त टारगेट दे रहा है ये वाला ट्रेड भी। मार्केट आया, ब्रेकडाउन, रिटेस्ट, शॉर्ट किया, ब्रेकआउट, साइडवेज जाके ब्रेकआउट, रिटेस्ट किया, ब्रेकआउट, रिटेस्ट, टारगेट, ट्रेलिंग हो गया वहां पे, breakout, retest, USD JPY, breakout, sideways, target, breakdown, target, breakout and retest, नीचे ब्रेकडाउन एंड रिटेस्ट। अगेन यहां पे आते हैं, ये रिवर्सल, मार्केट आया, एक सपोर्ट लिया, दूसरा सपोर्ट लिया, एंटर, रिजेक्शन लिया, रिजेक्शन लिया, नेकलाइन तोड़ा, सेल आया, सपोर्ट लिया, यहां पे सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, दो तीन बार सपोर्ट लेने का उठे, आप बाय करो, दोबारा एक और डबल बॉटम मार, यहाँ पे और एक एंट्री, और यहाँ पे और क्वांटिटी डालो, वन इस टू हिट हो रहा है अपना यहाँ पे। ये देखो अगेन यहाँ पे कौन सी एंट्री आएगी बताओ भाई कमेंट करके। यहाँ पे इसको, इस एंट्री को क्या बोलेंगे, trap, this is a trap entry. इस अच्छी ग्रीन कैंडल पे मैं एंटर कर सकता हूँ क्योंकि कैंडल का साइज अच्छा है, यहाँ तो कर ही सकता हूँ। अगेन मेरे को यहाँ तक का टारगेट मिल सकता है। तो आई होप आपने सही आंसर दिया होगा, और अगर वीडियो अभी तक अच्छा लग रहा है तो वीडियो लाइक कर देना, मुझे बहुत अच्छा लगता है। सारे forex ट्रेडर दोस्तों को शेयर भी कर देना। अगेन मार्केट आया, सपोर्ट लिया, सपोर्ट लिया, ये स्ट्रेटजी मैंने बनाई थी, बहुत मन से बनाई थी, बहुत मजेदार स्ट्रेटजी थी और इसे यूज भी करता हूं, अभी भी करता हूं, बट अभी मेरे पास इतनी स्ट्रेटजीज हैं और कुछ का विन रेट बहुत अच्छा है, मैं वो यूज कर रहा हूं, बट डेफिनेटली आपके साथ शेयर कर रहा हूं ताकि आपके भी काम आए। आगे बढ़ते हैं, डबल बॉटम बनाया, रिवर्सल में ट्रेड दे दिया। तो दिस इज हाउ। अब क्या है, मैं आपको गिफ्ट में, एज अ गिफ्ट मैं आपको देता हूं, मैं आपको देता हूं as being a good subscriber gold का पूरा का पूरा हिसाब किताब। इसके नीचे ये भी लिखा है रिवर्सल कितने आए, विन रेट क्या था, ट्रैप का विन रेट क्या था, इसका विन रेट क्या था, ब्रेकआउट एंड रीटेस्ट का, ये भी दूंगा मैं आपको गोल्ड का, मैं आपको यूएसडी सीएचएफ का भी दूंगा। इसके भी एंड में सारी का सारा ट्रेड मिलेगा आपको कि इसका रिवर्सल ट्रेड आया ही नहीं, इसमें एक आया तो एक एसएल हो गया, एक ब्रेक इवन हो गया, और एक इसमें रीटेस्ट में बारह ट्रेड आए, सिक्सटीन ट्रेड्स आए, ट्रैप के फिफ्टी परसेंट विन रेट है, ट्रैप में इसमें सेवेंटी एट परसेंट है। इस तरीके से आपको बहुत ये सारे पीडीएफ मैं दे रहा हूं और इन सारे पीडीएफ को आप देख करके बढ़िया तरीके से या तो डाउनलोड कर लो, डाउनलोड करके स्टडी करो, अपने चार्ट पे मार्क करके देखो, और डेफिनेटली आपको एक से दो महीने पुराने मिलेंगे क्योंकि उसके बाद मैंने अपडेट किया नहीं, क्योंकि मैंने इसके बाद अपने स्टूडेंट्स को नहीं भेजा, क्योंकि इसके बाद मैंने दूसरी स्ट्रैटेजीज डाल दी हैं जो कि और एक नई स्ट्रैटेजी बनाई है, तो मैं शेयर कर रहा हूं, ठीक है। तो चलो, but you are getting still दो महीने का आप होमवर्क कर लो, क्यों नहीं, सारी चीजें आपको भी तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा ना। तो इसको स्टडी करके दो महीने का होमवर्क आप करो, और इस होमवर्क को करने के बाद अब मैं आपको क्लियरली इसकी डिसएडवांटेज बताता हूं कि जब मार्केट ना देखो previous day high previous day low है, पीओसी बीच में रहेगा। अब मार्केट जब ट्रेंड फाड़ देता है, मार्केट बूम ऊपर जाता है, ऊपर, तो क्या दूर हो गया पीडीएच से, एक एंट्री मिली, कमा लिया अपन ने, बाय करेंगे ना भाई, ब्रेकआउट एंड रिटेस्ट होना चाहिए ऑब्वियसली, या तो ट्रैप होना चाहिए किसी पीओसी पे। लेकिन जब दूर चला गया, दूर चला गया, फिर खींचा मैंने हाई और लो, अब फिर खुलते बूम ऊपर चला गया। तो जब भी ट्रेंडिंग नहीं, सुपर ट्रेंडिंग जाएगा मार्केट, समझ रहे हो? ट्रेंडिंग में फिर भी वो आता अप एंड डाउन करके जाता है, सुपर ट्रेंडिंग जाएगा, कभी कभी जाता है, तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी आपको। ये इसका एक बेचारे का स्ट्रेटजी का छोटा सा डिसएडवांटेज है, आप उसको कॉम्प्रोमाइज कर सकते हो, तब आप उसमें वो ईएमए वाला भी नहीं दे पाएगा, ईएमए से भी दूर चला जाएगा, तो उस समय आपको बेसिक प्राइस एक्शन पे उतरना पड़ेगा। अदरवाइज ये स्ट्रेटजीज आपको सुपर ट्रेंडिंग छोड़ के सारे कंडीशन में, ट्रेंडिंग में, साइडवेज में, सब में आपको एंट्रीज देंगी और इनका विन रेट काफी बढ़िया है। ये मैंने बहुत अच्छे से टेस्ट किया, मैं इसे यूज भी करता था और कुछ कुछ अभी भी यूज करता हूँ कुछ स्पेशल केसेस में। आप इसको, मैं तो क्लियरली बोल रहा हूँ, भरोसा किसी पे करना नहीं चाहिए। आप इसको डाउनलोड करो, आप पहले रूल समझो, आप इसको होमवर्क करो, आप इसको बैक टेस्ट करो, आप इसको फॉरवर्ड टेस्ट करो डेमो अकाउंट में, फिर ट्रेड करो, कोई दिक्कत नहीं है। तो आई होप यू अंडरस्टैंड कि मैंने क्या समझाया, और आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो लाइक कर देना। फाइनली इतने ही बोलूंगा, और भी सीरीज बनाने वाला हूँ forex की, ऑप्शंस की, सन्नाई हो तो सब्सक्राइब कर लेना। और डेफिनेटली ट्रेडिंग करनी है, एक्सनेस से अच्छा अकाउंट कोई सा भी नहीं है, क्योंकि उसमें जो आपको डाउ जोन्स भी ट्रेड कर सकते हैं, गोल्ड भी कर सकते हैं, सिल्वर भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, पेयर्स वगैरह ट्रेड। आप लेवरेज भी मिलता है हाई, बट लेवरेज तो हर जगह मिलता है हाई, बट कई जगह पे सस्ता ब्रोकरेज मिलता है, सस्ते के चक्कर में बर्बाद कर लोगे पूरा कैपिटल। ये दो चार डॉलर के लिए अपने हजार डॉलरों का नुकसान मत करो, इसमें अकाउंट खोलो, मेरे लिंक से खोलो तो exness@boomingbulls.com पे सुपर सपोर्ट मिलेगा आपको, कोई पैसा नहीं डूबेगा आपका। और बड़ा डिपॉजिट करना है तो भी आप ईमेल करो एक्सनेस के, भाई मैं करना चाहता हूँ, करूँ ना, डर लगता है आपको डिपॉजिट करने से, करो, मैं आपको रिप्लाई करता हूँ। और डेफिनेटली आप बड़ा डिपॉजिट भी करके ट्रेड कर सकते हो, आपका पैसा सेफ रहेगा, मैं मैनेज कर लूंगा वो चीज, डोंट वरी अबाउट इट, ठीक है। चलो guys, thank you so much. And forex legal है इलीगल है, मैंने एक वीडियो बनाया है India में, जरूर देख लेना, उसका भी लिंक डाल दूंगा। तो नया वीडियो भी बनाने का सोच रहा हूं मैं कि क्या सीन क्या है, ऐसा क्यों बोलते हैं कि लीगल है कि इलीगल है, और क्यों गवर्नमेंट ऐसा करती है। गवर्नमेंट हमारा थोड़ा चाहेगी कि हम लोग अच्छा ना करें, गवर्नमेंट तो हमारा अच्छा चाहती है। तो what is the thing, I will make a video on this, ठीक है। चलो गाइस, मिलते हैं आपको किसी और वीडियो में। Thank you so much, bye bye.